The selected server may have higher ping और matchmaking issue and we suggested selected another server continue anyway. दोस्तों अगर आपके मोबाइल में यह प्रॉब्लम आ रहा है, मोबाइल में नहीं, जब भी आप पबजी खेलते हैं तो यह नोटिस आ रहा है, ठीक है, अगर यह नोटिस आ रहा है तो आप ना तो अपने फ्रेंड के साथ खेल पाएंगे, ना तो आप किसी मतलब किसी के साथ नहीं खेल पाएंगे। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है जो आपकी ping है बहुत ही हाई आ रही है और इसकी वजह से आप matchmaking नहीं कर पा रहे, ना तो आप अपने फ्रेंड के साथ में खेल पा रहे हैं। जब आप उसको इनवाइट करेंगे तो इनवाइट ही नहीं जाएगा, क्योंकि हुआ था मेरे साथ। तो कल से मुझे INSTAGRAM पे बहुत सारे डीएम आ रहे हैं, मुझे बहुत सारे कॉल आ रहे हैं, बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि सर यह इशू हमारे pubg mobile में आ रहा है। तो भाई टेंशन मत लो, आज आपका भाई बताएगा, हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन बताएगा, ठीक है। आपको कहीं पर भी जाना नहीं है, वीडियो कंप्लीट देखना है। यह जो चीज़ आ रही है ना, यह चुटकियों में भाग जाएगी, आपके भाई की गारंटी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हुए जान लेते हैं कि यह जो चीज़ है, इस चीज़ को हम सॉल्व कैसे करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ अपना एक लाइक जरूर देना, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ लाइक करना और आप इस वीडियो को शेयर भी करना, शेयर तो ज़रूर करना, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो रही है और वह लोग पागल से हो गए हैं। भाई पबजी एक नशा हो गया ना। <laughs> तो शेयर ज़रूर करना और आप चैनल Subscribe करके घंटी को ऑल पे कर देना। और हाँ, अगर आपका कोई सवाल है या तो आप किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो आप हमें INSTAGRAM पे डीएम कर सकते हैं, नहीं तो आप हमें वहाँ पे हमारा INSTAGRAM पे नंबर है, ठीक है, आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू सजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, बता सकते हैं कि भाई आप यह टॉपिक कवर कर लो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जब भी आप पबजी ओपन कर रहे हैं, अगर आपके मोबाइल में कुछ इस तरह का मैसेज आ रहा है तो टेंशन मत लीजिए, हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूं। पहले दो तीन मेथड मैं आपको नॉर्मली बताऊंगा और जो लास्ट वाला है वह रामबाण तरीका है, ठीक है, आप उसको देखना और हंड्रेड परसेंट आपका हो जाएगा। तो पहले आपको क्या करना है, नॉर्मली जो तरीका है आपको क्या करना है, अगर आपके मोबाइल में pubg mobile में कुछ इस तरह का मैसेज आ रहा है तो आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल डाटा को बंद करना है। अगर आपने दो सिम कार्ड लगा के रखा है, दूसरे सिम कार्ड में इंटरनेट है तो आप दूसरे सिम कार्ड को चालू कर दीजिए, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, मेरी गारंटी हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अगर नहीं होता, बाय द वे अगर नहीं होता है तो आपको क्या करना है, आपको अपने pubg mobile को लॉन्ग प्रेस करके रखना है, ठीक है, लॉन्ग प्रेस करके रखना है। फिर आपको जाना है ऐप इंफॉर्मेशन में, उसके बाद में आपको यहाँ से इसका जो कैचा है क्लियर करना है, डाटा क्लियर करना है, ठीक है, कैचा और डाटा, पहले कैचा क्लियर करके देख लेना, अगर हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो डाटा क्लियर कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा, टेंशन मत लीजिए। जैसे आप ओपन करेंगे आपका पबजी ओपन हो जाएगा, ठीक है। अगर यह भी करने से नहीं होता है तो जो रामबाण तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, आपको जाना है प्ले स्टोर में और आपको सर्च करना है डीएनएस चेंजर, डीएनएस चेंजर आपको सर्च करना है और आपको यह एप्लीकेशन मिल जाएगी, तो आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे, अब आपको यहाँ पर ये जो रेड वाला है आपको क्लिक करना है।
जैसे आप क्लिक करेंगे यह कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यह कनेक्ट हो गया, इधर कनेक्ट हो गया। अब आपको क्या करना है, आपको अपने पबजी को ओपन करना है यार, हंड्रेड परसेंट ईजिली तुरंत एक मिनट में हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मैं करके देखा, मुझे कल से इतने सारे डीएम, इतने सारे मैसेज, इतने कॉल आ रहे थे इस टॉपिक को लेकर। थैंक यू, आपने मुझे बताया और <laughs> भाई मुझे भी ये प्रॉब्लम आई थी और मैंने इस वाले ट्रिक से इसको सॉल्व कर लिया। तो दोस्तों मैं आपको तीन ट्रिक बताया, आप तीनों ट्रिक ट्राई करना, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। और हाँ, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, ट्राई करने के बाद में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपका हुआ या नहीं हुआ। ओके, तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे आप इस चीज़ को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगर हायर ping आ रहा है आपके pubg mobile में, बहुत ही छोटा सा इशू है यार, ज़्यादा कुछ नहीं है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो नहीं जानते हैं और वह बार बार ओपन करते हैं, बार बार ओपन करते हैं। अगर आप बार बार ओपन करेंगे तो आपका पबजी भी बैन हो जाएगा, ठीक है। पबजी को लगेगा कि आपने कोई मतलब थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज किया, इसकी वजह से आपका जो ping है बहुत हाई जा रहा है। तो बार बार ओपन मत करो यार, ये छोटी सी ट्रिक यूज कर लो, आपका जो पबजी का ये प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। तो लाइक करना, Share करना, चैनल Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।